नमस्कार यूपी मिस्रका इंसाइड धार खंड की ओर से खंड़क का मौसम है और शरीर में कुछ बस्तर पहनने को आनम से मिल जाता है इसलिए स्वास्थ देखने में तो मैं बिल्कुल भला चेंगा लग रहा हूँ कि मेरी बोली से, आवाज से, आवाज की थर्थराहट से आपको अंदाज लग गया होगा कि मेरी शरीर को भीतर कितनी छंगता है मैं अपना चेकब भी वहाँ करा लिया मारे डैक्टर साहिब की चुटियां थी तो अपने मुम्मी पापा और नाना जी को लेकर के वो बॉंबी चले जाए तो उनकी तुमस्ती रही अनंद भोग के पूरा मैं भी चला डैस्ट कर लिया हूँ रैस्टाउस में एक हे दिन बाहर निकला था भगवान गड़ेश के दर्शन को सिद्धी नायक कहीं मेरा पने जागरित था और भोली में थोड़ा धिराम लेकर के बोल रहा हूँ देख रहे होंगे आप बात करनी के वीक्षा नहीं होती है थामद सोतना नहीं हुआ लिकिन तो बैट के जो जिनकी कुल्डिया बाकित थी वही मैं बना रहा था दो दिनों से तो कल से अनलेसिस भी सुरू कर दूँगा और आने जाने में बहुत कर्ष्ट हुआ जात्यस में भी परस्टेशी के बीए दुरगोशा होस्त की अंदाज में था में तो जानी करता ही था लेकिन इकोनॉमी और वो फैसलिटी और करते करते इसको इस तरह से डिबलत कर दिया गया है कि इसकी जो खास्यत पी सब फटम हो गया है इसकी तरह सब्सक्राइब करते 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 हैं कि दो हजार बाइस पीट गया इस सब्सक्राइब हो गया सब्सक्राइब करते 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 हैं अश्टो खुब उमीद करता हूं कि शरीर इतना स्वस्थ हो जाएगा कि मैं साम को अपने ही केंपस में थोड़ा चलपाओं शरीर को मवलाजिक तो रखना परते हैं आज मैं इस्टोलोजिकली कुछ बात आपसे करना चाहता हूं साल का तो अंत हो गया 22 का अंत हो गया 23 सुरू हूआ और यह सारी चीज़े गरिगोरियन कैलेंडर के हिसाब से हो रहा है और यह गरिगोरियन कैलेंडर पूरे विश्व में मानने है तो सारे लोग जो उस सब मना रहे हैं पूरे विश्यू उट सब मना रहा है और मैं कहूं का मेरा निया साल आया नहीं है तो इट सौंड्स वेरी रिडिकलास ठीक नहीं लग रहा है लेकिन हाँ हमारा जो निया वर्स है वो 22 मार्च 2023 से सुरू होगा बुद्धवार दिन से और दस वज करके तिरपन मिरत मिनट रात्रे से सुरू होगा लेकिन क्योंकि सारे विश्यू नव वर्स मनाते हैं तो मैं भी मनाता हूँ सारे दुनिया के साथ मैं भी उनका एक अंग हूँ इस्ट्रोजिकल प्रोडिक्शन करने में जन्वरी फट्वरी मार्च बाइस तक को लोग स्किप्ट कर जाते हैं और मार्च का जो जो नौ वर्स भार्ट वर्स का आता है उसी को लेकर के भार्ट ये जो तिस साथ के विद्वान पुरे वर्स की गिनना करते हैं तो मैं वो नहीं बोल रहा हूँ मैं एक सामान्य बात जो अपने मन की बात मैं शेयर करना जाता हूँ अनुभव के साथ कुछ चीज़ों को तो अनुभव सिद्ध कुछ चीजें होना पाना भी बहुत बड़ी उतलब्धी है वैसे तो जिदि आप पढ़ना चाहते हैं तो इंग्रिस में इतनी पुष्टकें हैं इतनी पुष्टकें हैं कि आप जिदि दो भी पुष्टक चेचे महना में समात कर आपने साथ करने का चेश्टा करेंगे तब भी आपके आयू बीच जाएगी लेकिन कुष्टक नहीं पुष्टक हैं इंग्रिस में जिंदी में भी हैं और सभी भासाओं में तो जोति सास का साहित बहुत रिच है जैन साहित में भी भरती है भरा हुआ है एक से एक जैन साहित में बिद्वान हो गए कभी कभी भाग्य बढ़ियां रहता है तो कुछ अच्छी पुष्टक के हाथ में आ जाती है अब जब हाथ में आई तो साधन और संपन्यता नहीं था कुछ किताबें नहीं खरीद पाया जो मेरे डोर स्टिप में था मेरे फीलर्स में साधन नहीं था शंता नहीं करें तरस्ता रह गया हाला कि फीलर्स वाले बॉलके से मिस्रजया अपली हो जाईए इनने का जिब जो मेरे शंता नहीं उसको क्यों प्रदर्शित करूं आपको आपने कह दिया इतने ही आपका बड़त्पन है मैं आपके यहीं आकर के एक जंता इस्टड़ी कर लिया करूंगा यह नहीं जाओंगा इसी करता थो मैं तो आज कुछ अलग बात करना चाहते हैं साल अंत हो रहा है और सनी का साल भी अंत हो रहा है सनी एक महिने एक डिगरी चलते हैं तो तीस महिने में तीस डिगरी यानि एक घर पार करते हैं एक रासी पार करते हैं एकदम हम रूल में सोच लिए, सनी एक डिग्री चलने में एक महीने लेते हैं या तीस के लेते हैं। तो सभी लोग जानते हैं, अठारा तारिक तो सनी कुम्हरा से में प्रवेश करेंगे। तो हमारे साल का अठारा जन्वरी को हो रहा है सनी के द्वारा। और गुरू के द्वारा भी वर्स करने में होता है। इस प्रवेश हैं बहुत सारी प्रविजन्स हैं। गुरू के द्वारा होता है तो समगत सत्रह तारिक को गुरू में इशरासी में जाएंगे। मार्च में शनी का वर्शान्त हो रहा है और अप्रिल में गुरू का वर्श का अंत हो रहा है। तो हम लोग जेनरल देखते हैं कि भाव या ओनर्शिप अप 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 इस्टार्स इस सब बिलकुल चहिए है। लेकिन इतनी विशद भी वेचना है अनिलसिस करने में कि पसीना छोड़ जाता है। जो ही मैं अपने जो लोग हमारे पास कुड़ी भेग चुके हैं और जिनकी कुड़ी मैं देखता हूँ या अनिलाइस करूँगा। मैं तीन बार उनको पढ़ता हूँ, तीन बार उसको अपने मनमी अनिलाइस करता हूँ। एक तो जब मैं खुद निर्मान करता हूँ कुंड़ी को अपने हाथ से, दूसरा निर्मान करने के बार, उसकी अच्छाई बुराई को कहीं न कहीं एक पन्नमी नोट कर लेता हूँ, बहुत शॉर्ट में, पीसरी बार जब आप से हमको डेट अपॉंटेट है जो मैं बात करूँगा उस पीसरी बार, तो तीन आप बृती अध्यान करने के बाद मैं इश्वर की भासा का अनुवाद करता हूँ, मैं इस्ट्रोजर नहीं हूँ, इस भारत वर्ष में एक से एक मुर्धन्य विज्वान इस्ट्रोजर है, मैं उनके जूती के बरावर भी नहीं हूँ, मैं तो सर्फ इतना ही कर रहा हूँ, कि सरल से सरल भासा में, मैं बोलना चाहता हूँ, ताकि, एक पढ़ा लिखा आप लिखती, जो दस क्लास भी पास है, आज क्लास भी पास है, चाहे वो रिक्षा चलाता हो, चाहे टम-टम जलाते हो, चाहे क्लासवोर में काम करते हो, चाहे कहीं भी काम करते हो, उनका ही तो परिवार है, उनके भी तो साधी होई है, उनका भी तो बेवाही दिवन है, तो उनके काम भी आजाओं, इसलिए उतने सरल से सरल भासा में, मैं बात करता हूँ, कोई भी गं आज थोड़ा सा सफास कर रहा हूँ, फिलिष्ट नहीं कर रहा हूं, लेकिन फीगर बर्ब कर रहा हूँ, जैसे, हम लोग बहुते हैं कि यह गरह तो जल गया, हाथ ही मर गया, बोलता हो ना हाथ ही मर गया, अन्जे गरह जल गया, सूरज की इतने क्रीब आ गया क्यों जल गए तो यह जो ग्रह जल गए उसकी व्याख्या में थोड़ी सी कष्णाईल होती है अभी आकास में सुबह धन दग्नुता उद्य हो रहा है प्रात अचाल थाड़ अच्छे वजे भारत पर्थ में दिली में इसे आते हैं तो सूरज तो उने इस दिग्री में है और बुद्ध है 27 दिग्री में तो दोनों का डिफरेंस है आठ डिग्री और बुद्ध बक्री चल रहे हैं उटे चल रहे हैं सूरज के प्रवहाव च्छेत्र से थोड़ा सा बढ़ गया है बाहर चल गया है तो उस बुद्ध बक्री हो गया है तो यह अपनी सोतंतर चाल चलता है जिसमें बृद्ध हो गया हूँ और तो लाठी का सहरा लूँ किसी और चीग का सहरा लूँ तो लोग बो जै कि हाँ ये ढंडे के साथ चल रहे हैं बुद्ध डंडे के साथ चल रहा हैं बुद्ध बक्री होकरी कर चल रहे हैं नहीं लेकिन बक्री होके चल रहे हो और सूरज के बहुत करीब चले आएं बारे डिग्री से लेकिए जेरो डिग्री के बीची में आ जाएं तो वो बुद्ध चल जाएंगा तो ही उसकती हुजी आठे डिग्री का डिफरेंस है तो बुद्ध चल गया है बुद्ध के दो हाथ तीन नमबर बाया हाथ छे नमबर दाया हाथ या छे नमबर बुद्धर कौन और तीन नमबर समाने घर लेकिन बुद्ध जल गया है तो यह दोनों घर भी जल गया है दोनों हाथ इनके सम्जोर हो गया है नस्ट हो गया है तो मैं उसको जैसे बुद्ध लिखता हूँ पेरा अपना पॉडिंग है तो ज़िए यहां पर तीन स्क्रैच दे दिया तो मतलब यह अपी जल गया है जल गया है हाथी मर गया अभी वह इस्चिति में है बुद्ध अरकास में अभी बुद्ध इसी इस्चिति में है जले हुए है हाथी मर गया है तो जितने लोग अभी उत्हुन रासी के हैं पन्यारासी के हैं आपको थोड़ी सी अभी कठनाई महसूस होगी थोड़ी जिनक लिए कठनाई महसूस होगी आपको जब डिफ्रेंस होता चला जाएगा जैसे सूरज तो सूरज एक डिगरी परड़े चलते हैं तो बुद्ध आगे चलते जाएंगे सूरज भी एक डिगरी आगे चलते जाएंगे सूरज बुद्ध को पीछा कर रहें जलाने के लिए बुद्ध को इसकीन बोगते हैं बुद्ध स्कीन के कारक हैं, बुद्ध बोली के कारक हैं, बुद्ध एकरिकल्चर के कारक हैं, प्रिशी के कारण हैं, खाद के कारण हैं, बुद्ध जो हैं, खेल कूद के कारक हैं, बहुत सारे चीज़ हैं, आप देखेगा परचे दिया रहता है पंचांग में, बोई भी प बता रहा हूं बुद्ध के जितने कारक हैं जो भी जिसीट के कारक हैं यह पंचांग में बढ़नेत रहता है तो थोड़ा पंचांग पढ़ना चाहिए मैं तो पढ़ता हूं जब कुछ काम नहीं रहता है पढ़ने का भी मन नहीं रहता है तो पंचांग ही उठागे पढ़ता हूं अरे पंचांग पढ़ते क्या है मिस्राजी है हाँ पंचांग पढ़ता हूं भी है करन के बहुत सारी informations होते हैं जो आप हमेशा अपने हिर्दे में उसको रख नहीं सकते हैं निकत होती है आप कितना भी बिद्वान हो नहीं कर पाएंगे आप निक रहुं मैं जस्ट वांट टो एक्स्प्रेंस सम्थिंग कि बहुत काम की चीज़ है यह पन्चान के कहां चला जाएं कि चिंताहरन जंत्रे में उनेइस नंबर पेज पर है मित्वन रासी के बारे में लिखा हुआ है यह बुद्ध की एक रासी तीन और छे है न वो उसके बारे में लिखा हुआ है मित्वन रासी में नवांस आरंब होते हैं तुला से पहला नवांस मित्वन का सिला होगा यह दूई सुभाव रासी है दूई पद है मत्विसके दो पैर होते हैं प्रतिक ग्रह से ओर्येंटेड है लगी बच्पन और जबानी के बीच का यह पीरेड आ जाता है और इस्थान बली होते हैं जब लगन में रहते हैं तो ज्यादा बढ़िया से रिगल जाते हैं इस वात को याद रखनी लेगा तो प्रत्थम जिरिशकान इनका कान होता है दाहिना कान जिरिशकान जो है दाहिना हाथ ऐसे करके सारा क्लियस न दिया रहेगा तो थोड़ा पंचान पढ़ना चाहिए मैं ये बात बोल रहा था पंचान भी पढ़ना चाहिए अपनी विद्धोता में नहीं रहना चाहिए कि मुझे सब कुछ आता है आप देखें क्या है बच्चों को पढ़ाए दो दूनी क्यार तिन दूनी छे लेकिन बोलिए अठारा का सतरा का पहड़ा तो कहीं न कहीं गलती कर देंगे जिए उनका अभ्यास छोड़ चुड़ चुका है छे मेहना साथ मेहना से जिए रोज पहाड़ा याद नहीं करते हैं तो एकार गलती तो ही जाती है तो उसमें गलती होना तो चलेगा मार्श कटेंगे लिखिन एस्टोलाजी में गलती होने का मतलब है कि आप किसी के जिन्द्धी बरबाद कर देंगा सर आपका एक वाक्य एक कथन किसी के जिन्द्धी में रंग भर सकता है आनद भर सकता है नहीं तो किसी के जिन्द्धी में भीss गोव सकता है तो आप अनदाज लगाएए क्या इस्थित्य होती है बैठ रहा हो तो ऐसी इस्थिति में आप देखेगा कि कुछ तो पढ़ना चाहिए खाली समय को यूह ही मत जाने जाए कि मैं सब जानता हूँ जो आदमी ये कहता है कि मैं सब जानता हूँ तो सिर्मान जी आप कुछ नहीं जानते हूँ चाहिए प्रमा के अलावा किसी को सब जाती है और नहीं तो फिर भगवान प्रमा विश्व महेश करें पूमेश माता सरशती के लोग जो मनुष्यक कि स्रेणी से बहुत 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 बेटाओं से भी उपर स्रेली में उंके उन्दर में क्यान है उनको सबाता हैं, लेकिन हम लोग जोदे दंब करें कि हमको सबाता है तो गलती हो जाएगी सबाता है। और आप इस्ट्रोलाजी सीख रहे हो तो आप कितनों की जिन्दि बरवाद करोगे। नया साल का मेरा पहला है एपिसोड तो मैं चाहता हूँ कि पहला तो मैं आपको याद दिला दूँ कि पढ़ना जरूरी है। स्वाध्याय जरूरी है। और कोई ऐसी पुस्तक नहीं है जिसमें कोई एक नई चीज आपको नहीं मिलेगी। किसी भी बिक्टी के लिखी पुस्तक हो तो उसमें कोई एक नई चीज आपके लिए जरूर मिलेगी। हाँ जब इस दंभों में रह जाएंगे कि मुझे सब आता है तो फिर आपको नहीं मिलेगा नहीं मिलेगा तो एक तो पहली बात को मैं यह चाहरा हूँ दूसरी बात मैं चाहरा हूँ कि जिसे नक्षतर से धाल होस अफ जो ओनर्सिप अफ दा होसे ग्रह के स्वामी एक दो तीन चार से लेके बारह तक कौन इसके स्वामी होता है और हर ग्रह के लिए कौन अच्छे हैं कौन गुरह हैं ये भी आपको जाना कहिए लेश रासी के लिए कौन ग्रह चुब हैं और कौन ग्रह अचुब हैं आपको एक शीट में वाइट शीट में पहला एक, दो, तीन, चार, पाँच, साथ, आच, नौ, दस, एक आरफ, बारफ, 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 पन्ने एक रेश्टर में आप खाली रखे जो पहले से बना के रख तुके होंगे. और फिर में शरासी में लिखे कि कौन से ग्रह अशुब है, कौन से ग्रह अशुब होते हैं इसमें, कौन से ग्रह इसमें मारकेस होते हैं, कौन से ग्रह है, जो मृत्यू के समान कष्ट देते हैं, कौन से ग्रह है, जो मृत्यू देंगे, दे सकेंगे, कौन से ग्रह है जो नक्षतर सिध्धान्त के हिसाब से आपके लिए अशुभ नहीं पढ़ते हूँ, तो उनको लिख लिजे अशुभ, अशुभ पढ़ते हैं उनको लिख लिजे अशुभ, तो हर रासी का मेश रासी या मेश लगन जो आपकी इक्षा हो वो तो आप जरू ल लिख लिजे, मैं इस पर सोचता हूँ कि 3-4 दिन या 6 दिन कम से कम लो या पूरा 12 दिन इस से द्धान पर लो कि किस लगन में कौन से ग्रह शुभ और शुभ होते हैं ये जरूरी है समझना, नहीं तो कभी-कभी हम लोग अपने को बहुत कुछ समझ लेते हैं, जैसे त्री सदाय, तीन, छे और एगारा, थर्डाउस के लोड, सिक्स्थाउस के लोड, एन इलम्थाउस के लोड, ज़िए रम्थाउस देखेंगे, तो एलम्थ के लोड सबसे खराब, शिक्स्थ के लोड उससे थोड़ा कम खराब, थर्ड के लोड उससे थोड़े कम खराब होते हैं, निकिन किनों खराब होते हैं? सेकंड मार्केस होते हैं, सेवन फ्लॉड मार्केस होते हैं, एट फ्लॉड भी प्रसंग वस्थ, सिच्वेशनल इस्थिपी में मार्केस होते हैं, जिसकी भी देता हैं, तो ये सारी चीज़ें आपको दिख लेनी पड़ेगी, बहुत सारी किताबें हैं, wonderful books, अब हमारे आँख में किताब का नाम तो नहीं याद आ रहा है, लेकिन किताब जो मेरा है, उसके जो जिल्ब है, वो याद आ रहा है, ये किताब है, इसमें ये सब दूरे हैं, तो जो पुरानी जिल्ब पड़ी हुए हैं, मैं उसको चेंज न इंदर में, लेकिन एस्टोलोजी कैसी चीज है कि क्योंकि रोज आप पढ़ते हो तो याद रहेगा, जैसे प्रार्टना आप रोज पढ़ते हो तो आपको याद रहेगा, वो मिटेगा निए, कुछलों बिश्नु सहत्रणाम रोज पढ़ते हैं, उनको औरल याद है, और अदुभुत याद है, हमारे एक पंडी ये थे, उनको पूरा दुर्गा सब्तसती, पूरा कंठक, कोई भी स्टोक बोलिये, कहे जनिद्र मौक्ष, कोई गी पोल दीजी एक सब्त, पूरा कंठक याद था, मैं कहता था कि आप पंडीजी तो हैं अपने जग में, लेकिन अमनी में एक एलास में पहार पर जा रहे थे पुछले साल, 2022 में, एलास में उसी मुर्पी हो गई, और वो इससे सजल तो नहीं मिल सकते हैं, उसमें विद्वान तो नहीं मिल सकते हैं, मेरे जिवन में, तो सब्ध्याय और पढ़ना और रिपीट करना ये बहुत जरूरी है ये चीज में बोलना चाह रहा हूं, एक लासिफिकेशन और प्लैनेट्स, पीच लगना, इसके लिए भी अलग से, देखे, मैं उनको ज़्यादा एड्रिस कर रहा हूं, जो नहीं सीख रहे हैं, मैं अब कब तक हूँ ना हूं, मुझे मालूम नहीं है, करने में भी डर लग क्यों करना है, तो ये रिमाइंडर देना कुछ में अपना फर्ज समगता हूं, कारण कि अभी भी कुछ और जो इसकलाजी जानते हैं, वो आते हैं, तो जो कुछ अपने अपने ग्यान का वकान करने लगते हैं, तो बड़ा अटपटा सा लगता है, कि वो तो हाथी वाली ब कुछ और समझ में आया हाथी, कान कुछ और समझ लिया, तो ये चीज़ है कि आप इस मेल में समझते हो, आप पूरी तरह से नहीं समझते हो, यदि अपने परासर नहीं पढ़ाएं, तो कुछ पढ़ाई हैं, कोई तरक नहीं है, इस ब्यांड तरक, महार्ची परासर की तुस्पित ब्रहत परासर हो रहा सार आपने नहीं पढ़ा है, तो आप प्लीस अपने को इस्कोलाजरो तो ज़रू मत पोलिए जाएं, फिर ये तो रिश्यों का अपमान है जाएगा, इस बात ये, दूसरा, मैं ये कह रहा हूँ कि जदी, साथ नम्बर में सनी उच्च होते हैं, सारी दुनिया जानती है, तुलारासर में सनी उच्च होते हैं, लेकिन क्या, सनी जो एक डिगरी में रहेंगे और तुलारासर में रहेंगे तो जो रिजल्ट होगा, वो क्या सनी के दो डिगरी रहने में और तुलारासर में रहने से सेम रिजल्ट होगा? सनी तीन डिगरी में हो, तुलारासर में हो, तो ये रिजल्ट ही सेम ही होगा क्या? मतलब 300 डिगरी में, एक एक डिगरी में चलते चले जाएं सनी कुछ क्या हैं? तो सनी पाले में दस दीगरी में हों क्या हैं, सनी दस दिगरी में हों क्या? तो क्या – सब में ये उच्चे-कार बेंगे? एक बार सोचे आप, ज़िए ऐसा रहता, तो यह बखा नहीं किया जाता रिश्यों द्वारा, कि सनी इतने डिग्री में सर्वोच्च बल रखते हैं, सनी नीच होते हैं, मेश रासी में तो इतने डिग्री में सनी परम नीच होते हैं, तो डिग्री है रिश्ट, एंड रिजल्ट बारी है, अब यह थोड़ा तखिन पर सकता है बिग्नर्स को, लेकिन इस चीज को अपने मन में तॉली है ना, कि सूरज एक डिग्री में एक रासी में उच्छ के होते हैं, मेश रासी में, तो सूरज जब एक डिग्री में हो, और मेश रासी में हो, या सूरज जीरो डिग्री में हो, जीरो डिग्री पच्छीस मिनट में हो, मेश रासी में हो, तो पांस डिग्री में हो, या एगारा डिग्री में हो, पर नहीं होता है नहीं होता है। नहीं होता है, नहीं होता है, नहीं होता है. होता क्या है कि थोड़ी सी बात जादि आप किसी को गलत सलाह कर दे दिया तब तो आप तो भेंगर कांप कर वैठेना है। जन्गी बर्वाद हो जाएगी किसी की। तो यह कुई कार नहीं है जो आप धक्का देजे करके और एक्सिडेंट करके सीखोगे। कि अस्टोलोजी भी कुछ तो गल्टी करके और ऐसे करके सीखोंगा नहीं साथ गल्टी मत कीजे। मनुशी की जिन्गी नस्ट कर दोगे और उसका खंदान नस्ट हो जाएगा। इसका पूरा कुनबा नस्ट हो जाएगा। यह गल्टी मत करो। सीखो, अपने से सीखो, अपने उपर लागी करो, अपने परिवार में देखो कि किस आदमी की कुण्डी में कितने डिग्री में सूरज थे। दुलारासी में सूरज कितने डिग्री में थे। और क्या क्या रिजल्ट में ला। तो इसको अनुह में आपको लाना जरूरी है, यदि आप चाहो तो उसके लिए एक अलग रिश्टर बना लो और अपना अनुह उसमें लिखते जाओ, जैसे मेरे पास अभी जितने चीज़ें हैं, रौ में ठेल हैं मेरे पास अनुह का, मैं जैसे सब प्रकासित करों तो कम से कम बीस पुष्टें तो आही जाएंगी, किन कहीं ने कहीं तो मेरी छम्ता में रुकावट है, एक ही किताब हमें निकाली, मेरे अंदर में जो था हमने, और मेरे बेटें ने दे दिया उसमें पूरा, पूरा, आपको पढ़नी की जो रोपने हैं उसके किताब के जलिए, साधी बिया का समय है, आपको कुल्डी मिलाईए और किसी भी पन्ने में मिल जाएगी आपकी कुल्डी के बराबर और उसमें मेरे बहुत सरल कर दिया है, मैरे इसको बहुत सरल कर दिया है, मंगल, मंगल, मंगला है, मंगली है, मंगली है, मंगली है, मंगली है, मंगली है, बलडी ये तो एक तमासा बना करक्ता हुआ है, बैसरा एक रिक्सा वाला जो मेंजुक पास करके रिक्छा चला रहा है या कर्ज लेकर के वार्ग फूवालार करके टेक्शी चला रहा है वो क्या करेगा बिशारे पंडीजी के पास जाएंगे पंडीजी बोलेंगे लड़किन आपकी मंगली है लड़का तो मंगला नहीं है साधी मत करो जब कि आप देखोगे जो हमने बात बताई है उसमें मैच भी करता होगा तो आपके अध्यानता के कारण आपके एक जिन्गी तो नस्ट कर देए जिन्गी नस्ट कर देए और इसके सजाब भगवान आपको देएंगे यह नहीं ही कि आप गाड़ी आपकी कराब होगय यू आपने इसकसी को ठोकर मार जिया तिक्ते समय तो तो त्rovire आपकी करालो वो नहीं होता है यह शुरी ज्यान है यह शुरी भासा है शुर की मरजादा है इसको मत کرो आप करो उटा पर लटा मत करो सीखो जो जो हमने कहा कि जो दी बुद्ध बक्री है बक्री वस्था में बुद्ध चल रहा है और सुरच के काफी नजदीक 12 डिगरी के करीब आ गए तो जल गए हो 11 डिगरी के करीब आ गए तो जल गए 10 के करीब आ गए तो जल गए सुरच के 9 में भी जल गए 8 में भी जल गए 7 में भी जल गए 5 डिगरी में तो भी जल गए 1 डिगरी में है तो भी जल गए 0.5 डिगरी में है तो भी जल गए ये जानना जरूरी है, कोई ग्रह ही जल गया है, गुरू है, मालियक गुरू ही जल गया आपको, और गुरू चे कहे हैं आपके चार नम्बर में, तो आप कितना भी गीत गाये, कितना भी इसलागा कीजिए, कितना भी बढ़न कीजिए, कोई मतलब निये, सब बेकार बर्था, रन्य रोदन, और दूसरे को भी आप परशान से जालोगे, सब्के नहीं बताते को गया है, तो ग्यान जरूरी है, सीखना जरूरी है, से अपना ज्यान बढ़ाई है, तो आरभी खवस्चा में आपको बहुत सारी कुल्डियां पतह बनांसर के सीखनी पड़ेगी, अभी तो बनानी की जरूरत नहीं पढ़ती है, अभी तो कंप्यूटर में सब बना बनाए मिल जाता है, रिजल्ट्स मिल जाता है, रिजल्ट् करें बनानी हो तो आप कंप्यूटर या मोबाईल या इन सती जो आपयोग तो यह तो अपयोग कीज़े, अपयोगे, वरी गुद रिकॉर्ट, लिकें अनलस्यस नहीं हो चाहिए, अनलस्यस में पूरी सत्यता आही नहीं सकते हैं, इसके बात मैं, बात ही बोलना चाहता था कि गुरू उच्चे के हैं आपके कुंडी में तो ये भी तो बताएए अस्थान हा नी करो गुरू उच्चे के भी गुरू है और आपके 11th हाॉस में है तो आप उपर से नीचे गिर सकते हो और आपके हर्ट में प्रॉब्लम आगा है कभी नी कभी आपका ऑपरिशन खेटर में आना पड़ेगा गुरू तो उच्चे के हैं लेकिन फिर भी ये रिजल्ट होगा ही बहुत इन फैस्टर से करके बहुत जोरदार सब्दों में रिश्यों ने खा कि अस्थान हानी करो गुरू करेगा तो करेगा यह नहीं कि छोड़ देंगे उच्चे के हैं तो छोड़ देंगे ना इसे बात नहीं कि रिश्यों ने नहीं कहा कि इन इस्थिती वस अस्थान हानी करो गुरू यह तो नहीं लिखा अस्थान हानी करो गुरू सिंपल लिख देंगे कि असे कारक है गुरू संतान के कारक है किसी के कुल्डी में पत्ती पत्ती दोनों के कुल्डी मुझे जी गुरू फिर्था उस नहीं है नहीं हो सकता है अस्थान हानी करो गुरू हो गया है और पत्ती के कुल्डी में भी अस्थान हानी करो गुरू हो गया है और पत्ती के कुल्डी में भी अस्थान हानी करो गुरू हो गया है लेकिन मैंने इसमें एड किया है अपनी और से अस्थान हानी करो गुरू सुभद्रिष्टी सन्योग भिना जब इसमें उस पर कोई सुभद्रिष्टी ना पड़ती हो तो इस्ट्रलाजी में साथ समें ये भी कहा गया है कि पाप से पापी ग्रह हो लेकिन उस पर तीन शुभ ग्रहों की दृष्टी पड़ती हो तो ग्रह शुभ हो जाएगा पापी नहीं रहेगा देखे शुभ ग्रह तीन ही है बुद्ध, जुरू और शुक्र क्रुएल ग्रह दो है क्रूर ग्रह, सुरज और मंगल बाते सारे ग्रह शुभ ये सिंप्र प्लासिटिकेशन है तो अब ये सोचिए कि नवम पंचब भाव में भी सनी दृष्टी देते हैं कोई भी ग्रह अपने जगह से पांच में घर को भी देखता है, नवमे घर को भी देखता है किसरे घर को भी देखता है, दसमे घर को भी देखता है ग्रिष्टी चप्टर पढ़े ठीक से? अम मालिया सनी ज़ी 25 पैसा या 50 पैसा भी ज़ी बल से हानी कर रहा है तो ये तो सर्टेनास करने के सक्ती रखते हैं कोई गरह शुप कर रहा है आपका 75 पैसे के बल से या 100 पैसे के बल से और उसी पर सनी की भी दुरिश्टी पड़ जा रही है तो निकलाइस नहीं होगा सनी की भी जो अशुप दृष्टी है पाप दृष्टी है ओभी रिजा जाएगा सुब ग्रहवाई जो दृष्टी है ओभी रिजाएगा तो अब कितना चैतन्य अवस्था में है ये इसकी बहुत जरूरी है कुल्डी बताने में कि नई साल में कम से कम इतना ज़रूर प्रिपाज कीजिए स्वाद्ध्याई के लिए अपके पास समय नहीं बसता हो अनुद ये आप ट्रेन में चलते हैं पिसलिए सार में जाते हैं आधे गंटा कही सफर होटा है आपको तार में आधे गंटे से लिए एक घंटे का चुबिस घंटे के वितरने समय निकाल बात ज्याई के लिए पठन-पठन और मन्सरजाब। इसना को समय निखाव सकता है। नए साल का रिजुलिशन लोग लेते हैं ने। कि नए साल में मैं अपने अंदर में इस गुण की बृद्धी करूंगा। मेरे अंदर में ये बुराई है, ये गुण नहीं है, ये दुरगुण है, इसको समन करना है, शांत करना है। क्योंगी। हमारे डिरेक्टर साहिब भी बहुत दुश्चा हो जाता है। यानुस भाई। और बृद्धावस्था के कारण संभा होता। कोई बहाना नहीं ले रहा हूं, अपनी क्रोध पर भी मेरा नियम्टन नहीं रहता है। तो हम लोगों ने दोनो नाना नापी ने ये सोचा कि तबो दो हजात्ते इसक्मे क्रोध को जतना छोड़ सकते हैं हम लोग दोनों आदमी छोड़े हैं। इसका संकल के लिए कर सकूंगा नहीं मावेड़े, तेस्टा तो कर सकता है। आप भी करें। क्रोध ही पहला इसक्त है जहां मनुश्य को नीचे जाते हैं। क्रोध पाप का मूल है पाप अमूल अभिमान। तो उस्य दयान थाड़े जब लगे तन में उत्राण। तो यह इस्टिती रहते रहें। अब दिखे कोई ग्रह चाहे गुरु हो या सनी हो जब जीरो डिग्री में और एक डिग्री में रहेंगे और वही ग्रह जब 29 डिग्री में रहेंगे। सिम्री जबे में 29 डिग्री में आपको मालम है बहुत बार वोल पर कोई भी ग्रह निस्फल हो जाता है। तो लारासी का सनी भी निस्फल हो जाएगा। बेश रासी का सूरज भी निस्फल हो जाएगा 29 डिग्री में। मंगल भी मकर रासी का 29 बिगरी में निस्वल हो जाएगा तो बिगरी के तो महत्ता है तो कुछ-कुछ संक्लन करके यह सब भी लिखना सुरू कीजिए जो लोग ने एक दो साल से हमारे साथ चल रहे हैं पुराने जो लोग हैं वो तो बहुत कुछ संभाग चुके होने आठ सो से थोड़े ही कम मेरे वीडियोज है जो पुराने हैं और इस्टुडेंट हैं तो लटके जरब देखें लग तुछ तो मिलेगा आपको मेरे हर एपिसोर में तुछ में जाएगा आपको मैं यह नहीं कहता कि मैं ज्ञानी हूं ज्यानी नहीं हूं आपको यह बोलता हूं कि मैं कथिन से कथिन चीज़ों को सरल से सरल रूप से प्रस्तुती करन कर सकता हूं इतनी चंता इश्वर ने को भी है और इस्ट्रोलोजी जो थोड़ा सा रहस्मे चीजों के परत को हता करके सप्टी को दिखाने का काम है के कठिन भी है इसको भी मैं सरस बना सकता हूँ इतनी जोग्यता भगवान से मानता हूँ अब जोड़ी मैं कहूँ कि आपकी आयो अस्टी साल है तो आप गिनने लगी है कि कितना वी जिया कितना बाक्ती है जोड़ी मैं कहूँ कि आपकी आयो दिरगायो है तो मैंने सब्दों से ढख दिया ग्यान को ताकि आप दूने नहीं कहाँ दिरगायों में कितना साल और मैं कितना साल और जियूँगा इस तरह की बातें कुछ नहीं होता है मन में मैं बहुत स्टॉंग हूँ लेकिन धीरे धीरे वो हिट करने लगता है ये सत्य है नहीं है। नहीं है इस सत्य है ए अप लाक वह लें कि मुझे लुक्तियों से भ है नहीं रखता है। मृत्यु मृत्यु है भगवान शिव के है तो अच्छे बुरे को समय रहते हैं कोई इसी चीज नहीं है धर्टी पर जो ब्रह्मा देने बनाया है जैसे एक पॉइंट नहीं और एक नेगेटिव पॉइंट नहीं है तो मृत्यु में भी तो ही बात है तो एक घंटा आधा घंटा आधी से पुनियाद है उसे लातने कामेरी बात नहीं है एक घड़ी सोविस मेट का होता है अद्धि एक घड़ी छोडुन, अदी से फुनियाद है तो बारह है एक घड़ी तो गुरुस आधी घड़ी मने बारह आधी से पुनियाद है तो भारह सक छे मिनट है तो भगवान बोड़ते हैं चे मिनट इतने देर के लिगी तो याद कर दो मैं थोड़ा और को रिफाइन करके बोलता हूँ चार मिनद तो तुल्षिदा से बाल नहीं है लेकिन तो भी भ्रम में पड़ जाए ना चित्रकूट के घाट पर भई संतन की भी तुल्षिदा से चंदन घुसे तिलक देट रगवी नहीं पहचान पाए मैं रगवीर को तिलक लगा रहा हूँ भगवान सुछान को तिलक लगा रहा हूँ नहीं पहचान पाए तो भी भ्रम में आगए तो हनवान जी ने कहा कि यह तो हो गया गड़ बाड़ा तो वो तोता का रूप ले करके अब सिसी बना करके उन्होंने तहीं तपाई पूरा है कित्रकूट के घाट पर भाई संतन की देख तुल सिदा से संदंग देख रगुबीर रगुबीर बोलते बोलते उनके कान में अम्रिक गया और उनकी चीतना आई तो सामने में देखे जिनको ते लग लगाए हो तो गाय भोगए वां प्रवू के लिए लाने तो चार मिनट भी निकाले शर्ट चार मिनट भी निकाले शर्ट चार मिन रखना फ्त मन कडहो तो चार मिनट भी निकाले शर्ट क्र अग्ना भी निकालुम्री निकाल शर्ट मौटमाने लाग्याँ this is unit of the rotation of earth that's the duration of the earth the longevity of earth decided by Lord Brahma अर जब दोग्रा ही कथे होते है न युद्धी होते है न हम लोग बोलता है कि गुरु रहो एक का साथ हो गया तो गुरु चंडाल योग लग गया चंडरबाद के साथ गुरु आ गया तो बोलता है कि जज़ के इसी जोग हो गया ठीक है जो सास्ते में बन लिए थे वर जल तो मिलेगा ही लेकिन दोग्राद की जब योती होती है तो एक खास बात और है जैसे मांद लिया मंगल और बुद्ध की जटी हो रही है और आपके लगन में है तो बुद्ध जो है लगन में लगन का राक लेत जैता है और मंगल तिन्थ हास में बढ़े ज़ल जैता है लेकिन दोग्राद की जटी है लगन दोग्ण की बुद्ध का रिजल जयदा बेटर होग hey एस कंपेर टू अंगल लेकिन जिस बात तो मैं शुरू किया था उस बात पर मैं फिर से आ रहा हूँ डिगरी कोई भी ग्राफ 30 डिगरी का एक जोन होता है 12 भाव है 12 भाव तीस से जुनाज़ कर जिए 360 डिगरी होने गए है तो सास्थ ने कहा है सास्थ ने लिखा है जो ते सास्थ ने कि अमवश्या सूर्द और चंद्रमा जब अमवश्या बनाते हैं उस से च्छे दिन पहले और च्छे दिन बाद चंद्रमा कमजोर ही रहते हैं फिरी बाद पकड़िए अमवश्या से च्छे दिन पूरब पहले और च्छे दिन बाद चंद्रमा कमजोर ही रहते हैं जड़ती सूर्द चंद्रमा भिन भिन भाव में रहेंगे फिर भी कमजोर रहते हैं तो एक दिन का मतलब हो 12 डिगरी, शुर्ज और चंद्रमा की दोरी 12 डिगरी, और 6 दिन इधर, अमच्षा के 6 दिन उधर, 6 दिन उधर, 12-6-72 तो अमच्षा से 72 डिगरी पहले तक, और अमच्षा से 72 डिगरी बाद तक चंद्रमा समझे हो रहते हैं, इखिरी के बात में बोल रहा हूं, और इसी को बड़ी हैं सब्दों में बिना डिगरी के कह दिया गया है कि 6 दिन पहले और 6 दिन बाद आमा उस्षा के संद्रमाद सब्दे वर हो रहा है। तो एक दिन का मतल pee 12 डिगरी होता है। एक तिथी जब सूरज और चंद्र बागती दोरी बारा डिग्री हो गई तो एक तिथी बढ़ गई तो कोई भी ग्राफ जदी वो 15 डिग्री में है विड्ध है 30 डिग्री का अधा 15 डिग्री तो 15 डिग्री से तीन डिग्री और 15 डिग्री से तीन डिग्री पहले और तीन डिग्री बार छे डिग्री हो गई ना 15, 16, 17, 15 को छोड़ दीज़ें 16, 17, 18 कोई भी डिग्री कोई भी ग्राफ जब 15 डिग्री में हो 16 डिग्री में हो 17 डिग्री में हो 18 डिग्री में हो या कोई भी ग्रफ 15 डिग्री में हो 14 डिग्री में हो 13 डिग्री में हो 12 डिग्री में हो तो यह पूरा रिजल्ट देगा फुल पावर से रिजल्ट देगा जतना वो देने में सामर्थ होंगें जडी इचीए कहें तो सामर्थ से दूसरा रहेगा नीचे हें तो सामर्थ से दूसरा रहेगा तो जितना उनका सामर्थ है तो पूरा सामर्थ हो तेरह, चौदह, बारह, तेरह, चौदह, पंदरह, सोलह, सतरह, अठारह डिगरी में जदी कोई ग्रह है तो आप बिना कैलकुलेशन के जोड़ लेजिए कि इसके रिजल्ट अच्छे होंगे इसी में जब कोई ग्रह 29 दिगरी के पास समा गए, 29 दिगरी में धुड़ गए तो इनके रिजल्ट सही नहीं होंगे पुल्टे पुल्टे रिजल्ट हो सकते हैं कोई ग्रह जिरो डिगरी और एक डिगरी में है तो एक दम बच्चा है वालक है अभी अपने मुम्मी के पेट से निकला है वहां पर फेक सकते हैं तासे उनकी चलेगी लेकिन बल्वान को उतने नहीं होंगे नहीं तो यह कंसेप्ट आपको अपने मन में रखना पड़ेगा पुलर सिस्टम में सबसे कोबल गुद्ध होते हैं और सबसे रॉबस्ट समी होते हैं और सबसे अधिक सुख़दाई गुरु होते हैं ग्यान की हिसाब समय सुख्र को वोड़ता हूं करण की ब्रस्पति देवताओं के गुरु ने इस पता एकसप्ट किया था कि मैं सुख्र से वलवान ज्यादा ग्यानी नहीं एक आज बार में करते कहूं कि इंद्र जो बन बनाए थे बन लगाए हुए से उपन टॉप क्लास और मुहर को देने वाले ब्रस्पति लेकिन उस पूरे वगीचे में उपन में आग लग गई जल गया सुख्राचार्च को रिक्विस्ट करके बलाएं और पूछा कि किस है तुप किस कारण बस यह जल गया बन तो सर्जी आए हैं तो सुख्राचार्च ने का कि एक चूख हो गई जिस समया बन लगा रहे थे उसमें अग्मी तर्तों का उदाय हो रहा था है कि अ आये न आया रहे है हो गया हो गया है हो गया कि रिस कर रहा हूं कि अग्वन हुआ है कि अब कोया कि आपको अप्लोड करना है कि अब ब्था गॉले पूज जेता है तो ब्रस्पति भी हार गए हार करके उन्होंने पुक्राचार्ट को बढ़ाए तो इक ज्ञान अनंत है आप नहीं कर सकते हैं कौन ग्यान में बढ़े हैं और कौन चोटे हैं जिदि आप किसी को दुरू समझे लिए ज्ञान में वह आपसे कम है तो यह आपकी जल्ती होगी आपके लगुता कि सवाल से नहीं होते ज्ञान ज्ञान है तो नए साल का यह पहला एपिसोड आपको बोल रहा हूं कि श्रीक्रिक्ष्ट के साथ स्वाइद रखे कुछ समय निकाल दिए आधे गंटे 15 मिनट इस्ट्रोजी को तो समय देगे कुछ नहीं हो तो पंचान पढ़ें पहले ही काता मैं कुछ अच्छा नहीं लगता है तो पंचान पढ़ता हूं मूट ठीक हाजाता है तो इस क्या वर्शिक्ता है अब बोल नहीं पा रहा हूं यहीं समाप्त कर रहा हूं अगले एपिसोड में कुछ और बात बोलूंगा बोर्ट पर आकर करें अगला नहीं हो पाया क्या में हो डखिक्वागी और वा यह यह को च्ट कमार है क्या ज्यानृष्वे क्यान